हेलो दोस्तों, STOCK MARKET STV के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम Nifty 50 के उन पांच स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं जो इस हफ्ते सबसे ज्यादा लॉस में गए हैं और साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आने वाले समय में इन स्टॉक्स में कैसी रणनीति रखनी चाहिए। इसके साथ ही आपसे इतना अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें।
इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद है और यह जानकारी पूर्ण लगता है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें।
तो इस हफ्ते का हमारा पहला स्टॉक Reliance Industries लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 4 अक्टूबर 2024 को दो हज़ार सात सौ तिहत्तर रुपए और 5 पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में 9.15% यानी कि दो सौ उनासी रुपए और 30 पैसे घटा है। स्टॉक का बावन वीक हाई तीन हजार दो सौ सत्रह रुपए और साठ पैसे है और बावन वीक लो दो हजार दो सौ बीस रुपए और तीस पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में तीन हजार सड़सठ रुपए के आसपास resistence फेस करने के बाद डाउन साइड मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका डाउन साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला support दो हजार सात सौ इक्यावन रुपए और पच्चीस पैसे, इसका दूसरा support दो हजार छह सौ चौवन रुपए और पच्चीस पैसे और इसका तीसरा support दो हजार पाँच सौ सड़सठ रुपए और तीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना डाउन साइड मूव कंटिन्यू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से ऊपर की तरफ जाता है तो इसका पहला resistence होगा दो हजार आठ सौ अड़तीस रुपए और बीस पैसे, इसका दूसरा resistence होगा दो हजार नौ सौ पैंतालीस रुपए और पच्चीस पैसे और इसका तीसरा resistence होगा तीन हजार बासठ रुपए और तीस पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से अप साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बेयरिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बेयरिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए। तो इस हफ्ते का हमारा दूसरा स्टॉक Shriram Finance लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 4 अक्टूबर 2024 को तीन हजार तीन सौ छत्तीस रुपए और तीस पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में सात दशमलव आठ छह यानी कि दो सौ चौरासी रुपए और पचहत्तर पैसे घटा है।
स्टॉक का बावन वीक हाई तीन हजार छह सौ बावन रुपए और पच्चीस पैसे है और बावन वीक लो एक हजार सात सौ साठ रुपए और पचासी पैसे हैं। स्टॉक ने हाल के दिनों में तीन हजार छह सौ बावन रुपए के आसपास resistence फेस करने के बाद डाउन साइड मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका डाउन साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला support तीन हजार दो सौ पचानवे रुपए और अस्सी पैसे, इसका दूसरा support तीन हजार निन्यानवे रुपए और पैंसठ पैसे और इसका तीसरा support दो हजार आठ सौ नवासी रुपए और दस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना डाउन साइड मूव कंटिन्यू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से ऊपर की तरफ जाता है तो इसका पहला resistence होगा तीन हजार चार सौ उन्नीस रुपए और पैंतीस पैसे, इसका दूसरा resistence होगा तीन हजार पाँच सौ उनासी रुपए और पंद्रह पैसे और इसका तीसरा resistence होगा तीन हजार सात सौ तिरपन रुपए और पचास पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से अप साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बेयरिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बेयरिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए। तो इस हफ्ते का हमारा तीसरा स्टॉक Axis Bank लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 4 अक्टूबर 2024 को एक हजार एक सौ अठहत्तर रुपए और 40 पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में सात दशमलव चार चार परसेंट यानी कि चौरानवे रुपए और पचहत्तर पैसे घटा है। स्टॉक का बावन वीक हाई एक हजार तीन सौ उनतालीस रुपए और पैंसठ पैसे है और बावन वीक लो नौ सौ इक्यावन रुपए और चालीस पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में एक हजार दो सौ इक्यासी रुपए के आसपास resistence फेस करने के बाद डाउन साइड मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका डाउन साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला support एक हजार एक सौ बासठ रुपए और पैंतालीस पैसे, इसका दूसरा support एक हजार एक सौ इक्कीस रुपए और अस्सी पैसे और इसका तीसरा support एक हजार उनासी रुपए और पचपन पैसे। अगर यह स्टॉक अपना डाउन साइड मूव कंटिन्यू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से ऊपर की तरफ जाता है तो इसका पहला resistence होगा एक हजार एक सौ चौरानवे रुपए और पचानवे पैसे, इसका दूसरा resistence होगा एक हजार दो सौ तीस रुपए और सत्तर पैसे और इसका तीसरा resistence होगा एक हजार दो सौ चौहत्तर रुपए और साठ पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से अप साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बेयरिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बेयरिश ही नजर आ रहा है। तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए। तो इस हफ्ते का हमारा चौथा stock Bharat petroleum corporation limited है। ये स्टॉक शुक्रवार 4 अक्टूबर 2024 को तीन सौ चालीस रुपए और 25 पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में सात दशमलव तीन छह परसेंट यानी कि सत्ताईस रुपए और पाँच पैसे घटा है। स्टॉक का बावन वीक हाई तीन सौ छिहत्तर रुपए है और बावन वीक लो एक सौ पैंसठ रुपए और तिहत्तर पैसे हैं। स्टॉक ने हाल के दिनों में तीन सौ छिहत्तर रुपए के आसपास resistence फेस करने के बाद डाउन साइड मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका डाउन साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला support तीन सौ तैंतीस रुपए और पचास पैसे, इसका दूसरा support तीन सौ ग्यारह रुपए और पचपन पैसे और इसका तीसरा support दो सौ नवासी रुपए और पचहत्तर पैसे। अगर यह स्टॉक अपना डाउन साइड मूव कंटिन्यू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से ऊपर की तरफ जाता है तो इसका पहला resistence होगा तीन सौ अड़तालीस रुपए और पचहत्तर पैसे, इसका दूसरा resistence होगा तीन सौ अड़सठ रुपए और पांच पैसे और इसका तीसरा resistence होगा तीन सौ सत्तासी रुपए और अस्सी पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से अप साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बेयरिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बेयरिश ही नजर आ रहा है। तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए। तो इस हफ्ते का हमारा पांचवां स्टॉक Hero MotoCorp लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 4 अक्टूबर 2024 को पाँच हजार पाँच सौ बीस रुपए और पचासी पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में सात दशमलव तीन तीन परसेंट यानी कि चार सौ छत्तीस रुपए और पचास पैसे घटा है। स्टॉक का बावन वीक हाई छह हजार दो सौ छियालीस रुपए और पच्चीस पैसे है और बावन वीक लो दो हजार नौ सौ तेईस रुपए और पचानवे पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में छह हजार दो सौ छियालीस रुपए के आसपास resistence फेस करने के बाद डाउन साइड मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका डाउन साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला support पाँच हजार चार सौ पंद्रह रुपए और पचपन पैसे, इसका दूसरा support पाँच हजार एक सौ उनतालीस रुपए और पंद्रह पैसे और इसका तीसरा support चार हजार आठ सौ इकहत्तर रुपए और पचासी पैसे। अगर यह स्टॉक अपना डाउन साइड मूव कंटिन्यू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से ऊपर की तरफ जाता है तो इसका पहला resistence होगा पाँच हजार छह सौ पचास रुपए और पैंतीस पैसे, इसका दूसरा resistence होगा पाँच हजार आठ सौ उनहत्तर रुपए और बीस पैसे और इसका तीसरा resistence होगा छह हजार अट्ठासी रुपए और पांच पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से अप साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बेयरिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बेयरिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए। दोस्तों, यह वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इनमें कोई बाई, सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।